Hello everyone, most welcome. तो चलो आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। आज का क्लास है हमारा class-12 का ही business studies, ठीक है। आपको थंबनेल से तो पता चल ही गया होगा। एंड आज हम चैप्टर नंबर 1 जो हमने स्टार्ट किया, तो आज पार्ट 2 हम कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है, nature and significance of management का। तो चलो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। ऑलराइट, तो अब हम समझते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ management. ऑब्जेक्टिव का मतलब है उद्देश्य, मतलब कि management क्यों किया जाता है, इसका क्या उद्देश्य है, क्या ज़रूरत आन पड़ी कि management करना पड़ गया, ठीक है। इसका कुछ तो उद्देश्य होगा। लाइक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, मैं पढ़ा रही हूँ आप लोगों को, तो मेरा क्या उद्देश्य है, तो मेरा भी कुछ उद्देश्य है कि हाँ मतलब मुझे पढ़ाना है, ठीक है। तो यहाँ पे भी कुछ तो ऑब्जेक्टिव होगा, तभी तो ये management किया जा रहा है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। तो ये ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं अब हम समझेंगे। लिसन, तो management के मेनली तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है, towards the organisation, towards the society and towards the, towards their workers. Okay, so the first one is organisational objectives. Organisational objectives मतलब वो सबसे पहले अपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में समझे, सोचेगा कि उनके ऑर्गेनाइजेशन का क्या उद्देश्य है, ठीक है। मतलब उनके ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के अंतर्गत आते हैं सर्वाइवल, कि जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कैसे सर्वाइव करेगा। अ, ये जो एरा है, ये जो प्रेजेंट टाइम है, वो फुल ऑफ कंपटीशन है, अ, लो-, सा-, अ, रूल्स जो है वो चेंज हो रहे हैं, कंपटीशन बढ़ रहे हैं, तो लोग यहाँ पे, तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन आपका सर्वाइव कैसे करेगा, किस तरीके से आप अपने ऑर्गेनाइजेशन को लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हो, ये सभी डिसीजन और इन सभी चीज़ों का management ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स के अंतर्गत आता है, ठीक है। अपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में उद्देश्य तैयार करना, अपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचना कि वो कैसे आगे रन करेगा, कैसे सर्वाइव करेगा, ये आपका ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स कहलाएंगे। Okay, then the thing is profit, कि किस तरीके से अपने चीज़ों को मैनेज किया जाए, किस तरीके से management को फुलफिल किया जाए, पूरे अच्छे तरीके से किया जाए, सो that कि प्रॉफिट जो है वो हायर हो, ठीक है, प्रॉफिट हमेशा बढ़ता रहे और हाई प्रॉफिट आप अर्न करो। तो ये भी आपका ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स में आता है और इसमें आप प्रॉफिट के बारे में समझोगे। Then the thing is growth. ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि बस आप प्रॉफिट अर्न करो, अपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचो कि हाँ मेरा जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कैसे लंबा चलेगा, कैसे लॉन्ग लास्टिंग चलेगा, और उसके बारे में ये ना सोचो कि किस तरीके से ग्रोथ किया जाए, तब तो ये रॉन्ग हो जाएगा ना, तब तो ये गलत हो जाएगा कॉन्सेप्ट, क्योंकि आप तो सोच ही नहीं रहे हो कि ग्रोथ कैसे हो, आप बस सोच रहे हो कि मेरा ऑर्गेनाइजेशन जो है वो टिका हुआ कैसे रहे। ग्रोथ के बारे में कौन सोचेगा? ग्रोथ के बारे में सोचना भी management का काम है, ये भी मैनेजर के अंदर आता है ये वर्क भी, ठीक है। तो इसे हम लोग बोलेंगे ऑर्गेनाइजेशनल, तो ग्रोथ भी, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स के अंदर आता है। मतलब ग्रोथ करने का उद्देश्य भी, ग्रोथ करना मतलब ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या है, उद्देश्य। तो तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं। पहले तो ऑर्गेनाइजेशन का अपना ऑब्जेक्टिव, पहला ऑब्जेक्टिव है कि सर्वाइवल, कि मेरा ऑर्गेनाइजेशन कैसे लॉन्ग लास्टिंग सर्वाइव करे, ठीक है। Second one is profit, that, uh, how to earn more profit, ठीक है। Third one is growth, that how should we if use our resources effectively and with efficiency so that we will, so that organization will grow up fast, ठीक है। तो ये आपका कुछ ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स था। Second one is social objectives. ये सोशल ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? तो ये सोशल ऑब्जेक्टिव का मतलब है वैसे ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है। सोशल ऑब्जेक्टिव मतलब वैसे ऑब्जेक्टिव्स जो आपके समाज के लिए है, ठीक है। आप अपने ऑर्गेनाइजेशन के बाहर के समाज को भी देख रहे हो, क्योंकि आपके ऑर्गेनाइजेशन में जितनी भी चीज़ें यूज़ होती है, वेयर वो वर्कर्स हों या फिर कोई रिसोर्सेस हो, वो सभी कहाँ से आती है? वो सारे के सारे तो सोसाइटी से ही आते हैं ना, ये सारे सोसाइटी से आते हैं। तो सोसाइटी का भी इसमें एक मेन रोल है और आपको ध्यान देना है कि ये जो मेन रोल आपका सोसाइटी का है, ये आप कैसे इसे यूज़ करोगे, कैसे आप इसे यूटिलाइज करोगे, ठीक है। तो सोसाइटी का आप चीज़ों को यूज़ कर रहे हो, आप एक सोसाइटी में हो, सोसाइटी से वर्कर्स आपके पास आ रहे हैं, तो एक आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, एक ऑर्गेनाइजेशन की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उसे आप ध्यान दो, ठीक है। तो आ, कुछ उद्देश्य, कुछ ऑब्जेक्टिव जो है वो अपने ऑर्गेनाइजेशन को लेकर भी हैं, that is prevent environmental pollution, कि आपका पहला उद्देश्य कि ऐसे मैनेज करें चीज़ों को, ऐसे प्रोडक्शन करें कि जो पॉल्यूशन है वो कम हो, ठीक है। ये भी एक उद्देश्य है, पॉल्यूशन कम करना, ठीक है। ये भी एक ऑब्जेक्टिव है कि आप पॉल्यूशन, प्रदूषण कम करो, ठीक है। तो ये आपका हो गया पहला, prevent environmental pollution. Second one is to provide employment opportunities, कुछ ऐसा करें कि वहाँ के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल सके, ठीक है। ऐसा प्रोडक्शन करो कि आपका ऑर्गेनाइजेशन बढ़े भी, विस्तार भी हो और आप लोगों को वहाँ पे काम भी दे सको, ठीक है। तो ये आपका हो गया टू प्रोवाइड, ये एक हो गया आपका सोशल ऑब्जेक्टिव, ठीक है, कि लोगों को मतलब काम मिले। Contribute in raising standard of living, आपको कुछ कंट्रीब्यूशन करना है कि वहाँ के लोगों का जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो थोड़ा बढ़े, ठीक है, लिविंग स्टैंडर्ड उनका ठीक हो, मतलब कुछ फैसिलिटीज़ वगैरह दे दो, लाइक पानी की फैसिलिटी दे दो, इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी दे दो, या अगर आप चौराहे पर हैं तो आप कुछ वहाँ पे गेम वगैरह खेलने का फैसिलिटी दे सकते हो, मतलब कुछ भी उनका स्टैंडर्ड को बढ़ाने का काम ऑर्गेनाइजेशन का रहता है। ये भी ऑर्गेनाइजेशन का एक ऑब्जेक्टिव है जो Management के अंदर आता है, ठीक है। मतलब Management में इन सभी ऑब्जेक्टिव्स को भी ध्यान दिया जाता है और वो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं social objectives. Third and last जो यहाँ पे है टॉपिक, देखो ये सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये तीन, ये तीन और ये तीन, ये नौ के नौ ऑब्जेक्टिव्स हैं, लेकिन नौ ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो काम के आधार पे बटे हुए हैं। जैसे तीन ऑब्जेक्टिव जो मैंने बताया, सर्वाइवल, प्रॉफिट एंड ग्रोथ, ये ऑब्जेक्टिव आपके ऑर्गेनाइजेशन के अपने लिए हो गए, ठीक है, अपने लिए जो ऑर्गेनाइजेशन सोच रहा है, कर रहा है Management में, वो हो गया उनका। सोशल ऑब्जेक्टिव्स मतलब जो सोसाइटी के लिए वो ऑब्जेक्टिव है, जो सोसाइटी का उद्देश्य है कि सोसाइटी के लिए वो क्या करेंगे, ये हो गया। Third one is personal and individual objectives. Personal individual objective क्या है? तो पर्सनल या इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव का मतलब है कि वैसे ऑब्जेक्टिव फॉर द वर्कर्स और the peoples who are in the organisation, कुछ ऐसे पीपल और वर्कर्स जो कि ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उनके लिए, ठीक है। मतलब आप अपने वर्कर्स के बारे में, अपने एम्प्लॉयज़ के बारे में सोच रहे हो, उनके बारे में भी उद्देश्य, उनके बारे में भी कुछ ना कुछ रूल बन रहा है, कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव है, मतलब उनके बारे में भी आप Management में बात कर रहे हो, सोच रहे हो, उस चीज़ को भी ध्यान में रख के Management कर रहे हो, तो ये आपका पर्सनल और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव के अंदर आएगा। इसमें क्या होगा आपका रिवॉर्ड टू एम्प्लॉयज़, कि आप एम्प्लॉयज़ को रिवॉर्ड दो, ठीक है, जो एम्प्लॉयज़ अच्छा कर रहे हैं उनको आप सरप्राइज, मतलब उनको प्राइज दो, उनको सम्मानित करो, ठीक है। तो ये हो गया आपका हेल्दी इन्वायरमेंट। Management करने का एक उद्देश्य ये भी होता है कि एक हेल्दी इन्वायरमेंट बना रहे, ठीक है, एक ऐसा इन्वायरमेंट जिसमें सारे लोग अच्छे से हंसी खुशी रह सके, कोई भी मन मुटाव भेदभाव ना हो, ठीक है। Provide in participation in profit, मतलब प्रॉफिट में से कुछ हिस्सा जो है वो अपने वर्कर्स को, अपने एम्प्लॉयज़ को दे दो, सो that कि वो भी काम को अपने इंजॉय करें और समय समय पर उन्हें अगर अप्राइजल मिलता रहेगा तो वो और भी अच्छे से काम करेंगे एंड कभी भी ऐसा नहीं सोचेंगे कि नहीं अब मुझे ये काम, मतलब बोर नहीं होंगे कभी अपने काम से और मन लगा के काम करेंगे अगर उनको प्रॉफिट में से पार्ट मिलने लग जाए तो, ठीक है। तो ये था कुछ आपका ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Management. अब हम समझेंगे importance of management, ठीक है। ये क्या है आपका importance of management. Management का इंपॉर्टेंस क्या है, तो देखो इंपॉर्टेंस का मतलब कि क्या जरूरत है। देखो हमने कैरेक्टरिस्टिक्स एंड फीचर्स, मतलब इसके गुण के बारे में तो पिछला क्लास में समझा था, आज की क्लास में हम समझ रहे हैं ऑब्जेक्टिव्स, मतलब इसके क्या उद्देश्य हैं कि काम कैसे, मतलब क्यों करेंगे Management, कुछ तो उद्देश्य होगा, तो यहाँ पे कुछ उद्देश्य है। अब उद्देश्य के साथ साथ ये जरूरी भी है, ऐसा नहीं कि बस मेरा काम है कि हाँ ये वीडियो रिकॉर्ड करके आप तक पहुंच जाए तो पहुंच जाए, ठीक है। ये मेरा उद्देश्य तो है कि हाँ आप तक पहुंचा दें वीडियो को, तो मैंने पहुंचा दिया, ये मेरा उद्देश्य ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो गया। बट इसका इंपॉर्टेंस क्या है मेरी लाइफ में, तो इसका इंपॉर्टेंस है कि मेरा खुद का थोड़ा प्रैक्टिस हो जाता है, टीचिंग एंड टीचिंग मेरा हॉबी है तो मैं ये कर लेती हूँ। एंड एक और इंपॉर्टेंस, दो इंपॉर्टेंस तो मैंने बता दिया कि मेरा हॉबी है टीचिंग और मैं आप लोगों को पढ़ाना चाहती हूँ, इससे मेरा प्रैक्टिस हो जाता है, ठीक है। दो तीन मेरा ये इंपॉर्टेंस है। तो Management का भी कुछ अपना इंपॉर्टेंस है और ये इंपॉर्टेंस क्या है सो अब हम समझेंगे। The first one is management, management helps in achieving goals. Management जो है वो गोल्स अचीव करने में हेल्प करता है। I don't know why my marker is not working. इसमें इंक तो डाला हुआ है, अभी अभी मैंने डाला, बट स्टिल इसे कुछ हो गया है, आई डोंट नो व्हाट, क्यों नहीं चल रहे हो। एनीवे ऐसे ही यूज़ करते हैं अभी फ़िलहाल तो मेरे पास है नहीं दूसरा कलर का मार्कर। तो management helps in achieving goals, management जो है वो गोल्स अचीव करने में हेल्प करता है। देखो मैंने आपको फर्स्ट में ही बताया था इसके फीचर में कि management is goal oriented process. Management जो है वो एक गोल ओरिएंटेड प्रोसेस है, मतलब जहाँ पे Management नहीं होगा कुछ नहीं होगा वहाँ, ठीक है। जहाँ Management नहीं है वहाँ कुछ हो ही नहीं सकता।
तो जहाँ Management नहीं है वो कोई Management भी नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, बस जो नॉर्मल जो चल रहा है वो चल रहा है। तो यहाँ पे क्या है, management helps in achieving goals. अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन का गोल रेडी हो रखा है, मतलब गोल तैयार है, तो उस तक पहुँचेंगे कैसे, इसके लिए मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। लाइक like मेरा गोल है कि कल मेरा चैप्टर फाइव कंप्लीट हो जाना चाहिए, तो मैं इसके लिए मैनेज करूँगी ना कि मैं कल, मुझे कल कितने बजे उठना है, कितना पढ़ाई करना है, कितना सिलेबस नोट करना है, कितना नोट्स बनाना है, कौन कौन से टॉपिक को बताना है, ये सभी तो मुझे करना पड़ेगा। तो ये एक छोटा सा Management हुआ ना मेरा वो चैप्टर फाइव कंप्लीट करने का। सेम वे ऑर्गेनाइजेशन का भी कुछ ना कुछ गोल्स होता है, वो पर्टिकुलर गोल्स को पूरा करने के लिए ये Management बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये मैंने लिखा है, देखो, it is the work of manager, ये मैनेजर का वर्क है to guide and give common direction to various activities. तो टू गाइड एंड गिव मतलब उसे गाइड करना और उसको देना कॉमन इंस्ट्रक्शंस और common activities to individuals and group efforts in achieving the overall goals of the organisation. इसमें बोला है कि ये मैनेजर का काम है कि अपने ऑर्गेनाइजेशन में आप सबको गाइड करो, आप उसके सबको गाइड करो एंड जहाँ पे भी कमी दिखाई पड़े उसे लोगों को बताओ और उसे फुलफिल करो, ठीक है। चाहे वो पीपल हो, चाहे कोई इंडिविजुअल, मतलब कोई ग्रुप हो आपके काम का, जैसे डिपार्टमेंट में बांट दियो ग्रुप, तो ग्रुप हो या फिर कोई इंडिविजुअल हो, इन सभी को, इन सभी से काम करवाए, ठीक है, सो that कि आपका गोल जो है लिमिटेड टाइम में पूरा हो जाए। Now the thing is management creates a dynamic organisation. Dynamic organisation का क्या मतलब है कि देखो अभी तो कितना चेंजेस आ रहा है, चैट जीपीटी आ गया, अब हमें ज़्यादा कुछ करना भी नहीं पड़ता, नेट पे कुछ सर्च करने का जरूरत नहीं है, चैट जीपीटी पे सीधा जाओ, जो सर्च करना है वहीं करो और अच्छे से जवाब देगा वो, है ना, एकदम आपके फ्रेंड के जैसा आपको बताएगा। तो यहाँ पे क्या है, तो Management भी जो है वो एक डायनामिक प्रोसेस है, डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करता है, क्योंकि ये भी चेंजेस को अडाप्ट करता है, ठीक है, ये भी चेंजेस को अडाप्ट करता है, चेंजेस को सहता है, चेंजेस में मतलब ढलता है, ठीक है। It helps people adapt to these changes so the organisation is able to maintain its competitive edge. ये ऑर्गेनाइजेशन को चेंजेस को अडाप्ट करने में हेल्प करता है सो that कि जो लोग हैं वो काम को पूरा अच्छे तरीके से कर सकें और कंपटीशन में बने रहें, राइट। कंपटीशन उनको हराए ना, वो कंपटीशन उन पे हावी ना, हावी ना हो जाए, ठीक है। इसीलिए ये डायनेमिक Nature का होता है, डायनेमिक तरीके से, मतलब ये भी डायनेमिक चीज़ को लेता है, ठीक है। नाउ देखो अब है हमारा third point, that is management increases efficiency. Efficiency का मतलब मैंने क्या बताया था पिछले क्लास में, तो इफिशियंसी का मतलब है कि काम को इस तरीके से करना सो that कि आपका जो, अ, रिसोर्सेस है वो कम खर्च हो, कम कॉस्ट में आपका काम बहुत अच्छा होना, ये आपका इफिशियंसी कहलाता है। इफेक्टिवनेस में क्या होता था कि इफेक्टिवनेस में टाइम रिलेटेड था वो, कि टाइम पे काम हो, और इफिशियंसी में कि कॉस्ट पे काम हो, ठीक है, मतलब कॉस्ट आपका कम लगे। तो यहाँ पे भी वही हमें समझना है कि Management इंक्रीजेज इफिशियंसी, ये इफिशियंसी को बढ़ाता है, इसका मतलब इफिशियंसी बढ़ेगा मतलब और कम कॉस्ट लगेगा, ठीक है। तो यहाँ देखो क्या है, the aim of manager is to reduce cost and increase productivity.
मैनेजर का ये एम होता है कि वो कॉस्ट को कम करे और प्रोडक्टिविटी बढ़ाए, मतलब प्रोडक्शन बढ़े और कॉस्ट कम हो, ठीक है। थ्रू बेटर प्लानिंग, मतलब अच्छा प्लानिंग करके, ऑर्गेनाइजिंग, अच्छा ऑर्गेनाइजेशन, मतलब अच्छे से ऑर्गेनाइज करके, डायरेक्टिंग, स्टाफिंग एंड कंट्रोलिंग। देखो यहाँ जो वर्ड आए planning, organising, directing, staffing and controlling, मतलब अच्छे से प्लान बना के, अच्छे से ऑर्गेनाइज करके, अच्छे से डायरेक्शन देके, अच्छे स्टाफ को लाके और अच्छे से कंट्रोल करके सभी एक्टिविटी को करवाए और कम कॉस्ट में ज़्यादा प्रोडक्शन हो। The activities of the organisation, इन सभी एक्टिविटीज़ का यूज़ करके मतलब कम कॉस्ट पे ज़्यादा से ज़्यादा वस्तु का उत्पादन कराना, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है Management का, ठीक है। बिना Management के ये नहीं हो सकता, इसलिए भी Management बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखो ये सभी जो वर्ड्स जो है ना, planning, organising, directing, staffing and controlling, ये सारे वर्ड्स जो हैं आपके फंक्शंस हैं, जो कि पिछला क्लास में हमने थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन तो समझा था, लेकिन नेक्स्ट क्लास में इसे अच्छे से डिटेल में समझेंगे, ठीक है। द एक्टिविटीज़ ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, इन सभी एक्टिविटीज़ को करके अपना एफिशिएंसी को बढ़ाना। It helps in achieving personal objective, personal objectives, मतलब Management इसलिए भी जरूरी है क्योंकि ये पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स को भी पूरा करता है। पर्सनल ऑब्जेक्टिव का क्या मतलब है कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में जो वर्कर्स हैं उनके ऑब्जेक्टिव्स को भी ये पूरा करता है, ठीक है। इस तरीके से Management किया जाए कि Management का गोल पूरा होने के साथ साथ जो वर्कर्स हैं उनका भी गोल पूरा हो जाए तो कितना अच्छा होगा, राइट ना, बहुत मजा आएगा कि नहीं। तो ऐसा ही है ऑर्गेनाइजेशन में, मतलब Management का एक उद्देश्य ये भी होता है कि मेरा भी मतलब मैन, अ, ऑर्गेनाइजेशन का भी काम हो जाए, ऑब्जेक्टिव प्राप्त हो जाए, मिल जाए ऑब्जेक्टिव, उनका भी जो गोल है वो ठीक ठाक टाइम पे मिल जाए, और साथ ही साथ जो वर्कर्स हैं वो भी खुश रहें, उनका भी गोल पूरा हो, ठीक है। तो देखो क्या है, a manager motivates and leads his team. Manager जो है वो अपने टीम को मोटिवेट करता है, लीड करता है in such a manner that individual members are able to achieve personal goals while contributing to the overall organizational objective. मतलब मैनेजर इस तरीके से काम को करवाता है, इस तरीके से अपने वर्कर्स को मोटिवेट करता है। देखो काम क-, करेगा कौन, मैनेजर करवाता है, करने वाले तो वर्कर्स ही हैं। तो मैनेजर इस तरीके से काम को अपने वर्कर्स से करवाता है कि वर्कर्स अब काम करे, ऑर्गेनाइजेशन का भी फायदा हो और साथ ही साथ उन वर्कर्स का भी फायदा हो, राइट। चलो ये तो यहाँ तक तो ठीक है। It also helps in develop, development of society, ये सोसाइटी के डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है। ये मैंने ऑब्जेक्टिव में भी बताया कि अगर सोसाइटी इंपॉर्टेंट नहीं होता ऑर्गेनाइजेशन के लिए तो क्या कभी कोई ऑर्गेनाइजेशन सोसाइटी के बारे में सोचता? नहीं सोचता, बिल्कुल भी नहीं सोचता। मैं कोई भी कंपनी से, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से अगर ज्वाइन नहीं हूँ, ठीक है, तो उन लोगों को मेरा कोई परवाह है?
नहीं, वो मेरे बारे में क्या करेगा, वो उन्हीं के बारे में करेगा जो उनके ऑर्गेनाइजेशन से ज्वाइंड हैं, जो उनके वर्कर्स हैं, जो सोसाइटी में वो रहते हैं। तो सेम थिंग है कि ऑब्जेक्टिव्स में उनका जब आ गया कि Management जब वो कर रहे हैं तो उनका एक ऑब्जेक्टिव बन गया कि हाँ इनके लिए भी मुझे कुछ करना है, तो इंपॉर्टेंट है तभी तो। तो yes, it also helps in development of society, ये सोसाइटी के हेल्प में, डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है। It helps in development of the society by providing quality goods, अच्छे गुड्स देकर, अच्छे गुड्स एंड सर्विसेज देकर, एम्प्लॉयमेंट देकर, मतलब वहाँ के लोगों को, क्षेत्रीय लोगों को काम देकर, incorporating new technologies and always striving for growth and development, उनको न्यू टेक्नोलॉजीज में लाना, ठीक है, उनके ग्रोथ के बारे में सोचना, ये सभी काम भी Management के अंदर आते हैं। ये भी बहुत ज़रूरी हैं, अ, society, social responsibilities and social importance को पूरा करने के लिए। ओके, तो यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम समझते हैं Nature of management। अब Management का Nature कैसा है, Management साइंस है, commerce, सॉरी commerce नहीं, साइंस है, आर्ट है और प्रोफेशन है, इसे समझते हैं, ठीक है। देखो आपको क्या लगता है कि Management क्या है, साइंस, commerce और आर्ट, सॉरी साइंस, आर्ट और प्रोफेशन। तो सबसे पहले तो पूछा जा रहा है कि साइंस है कि आर्ट है कि प्रोफेशन है, तो पहले जानोगे तब ना कि साइंस क्या होता है, आर्ट क्या होता है, प्रोफेशन क्या होता है। तो साइंस क्या होता है, आर्ट क्या होता है, प्रोफेशन क्या होता है, ये पहले जान लो। उसके बाद देखो कि क्या Management में भी ये सभी चीज़ें हैं और साइंस में भी ये सभी चीज़ें हैं। अगर हैं तो हाँ साइंस है, अगर आर्ट में ये सारी चीज़ें हैं और Management में भी ये सारी चीज़ें हैं, अगर हाँ तो ठीक है वो आर्ट है। तो कुछ कुछ पॉइंट्स जो है ना वो साइंस वाले भी मिलते हैं, कुछ कुछ पॉइंट आर्ट वाले भी मिलते हैं। इसीलिए बोल दिया जाता है कि Management जो है वो साइंस भी है और आर्ट भी है, ठीक है। अब कौन कौन से पॉइंट है देखो, अब हम समझते हैं साइंस क्या होता है, आर्ट क्या होता है, प्रोफेशन क्या होता है, उसके बाद आगे समझेंगे, ठीक है। देखो साइंस क्या है, साइंस एक ऐसा नॉलेज है, ठीक है, एक ऐसा चीज है जिसमें सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज होता है, मतलब कोई भी नॉलेज जो है वो सिस्टमैटिक तरीके से मिलता है, ठीक है। Science is a systematic body of knowledge, मतलब नॉलेज का एक सिस्टमैटिक क्षेत्र है, ठीक है। यूनिवर्सल वैलिडिटी, तो क्या बताओ, सिस्टमैटिक नॉलेज जो है वो होता है Management का, क्या Management का सिस्टमैटिक नॉलेज होता है? तो यस, Management का भी सिस्टमैटिक नॉलेज है। हम लोग पढ़ रहे हैं ना अभी Management सिस्टमैटिक तरीके से। देखो अभी आप जब पढ़ोगे फंक्शन तो पढ़ोगे कि फंक्शंस जो है वो पांच है और पांचों सीक्वेंस में हमें पढ़ना होता है, क्योंकि पांचों जो है वो एक एक करके होते हैं। ये पांचों फंक्शंस जो है एक हुआ तो दूसरा होगा, फिर उसके बाद होगा, फिर उसके बाद होगा। तो यस, इसमें सिस्टमैटिक थोड़ा नॉलेज तो है। Then है यूनिवर्सल वैलिडिटी। यूनिवर्सल वैलिडिटी का मतलब कि इसका जो रूल है, जो इसका रूल है वो पूरे वर्ल्ड के लोग मानेंगे। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे फोर्स का लॉ कुछ और है तो चाइना में कुछ और होगा।
ऐसा नहीं है कि फोर्स इस, इसमें अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है तो मोशन को रोक देगा तो उधर नहीं, चाइना में नहीं रोक रहा, वो चलता ही है, ऐसा होता है क्या? नहीं। फोर्स अपोजेस मोशन, ठीक है, फोर्स जो है मोशन को विरोध करता है, रोक, रोकता है, तो क्या चाइना में कुछ और है? नहीं, वहां भी सेम ही होगा ना। तो बस ये जो रूल है इसका साइंस का, ठीक है, वो पूरा यूनिवर्सल है, सारे कंट्री में सारे लोग एक ही रूल को समझते हैं, मानते हैं। प्रिंसिपल बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंट, इनके जो प्रिंसिपल है मतलब जो रूल्स हैं वो एक्सपेरिमेंट पे बेस्ड हैं, मतलब एक्सपेरिमेंट करके इनके रूल्स को बनाया गया है। तो Management का यस एक्सपेरिमेंट करके रूल्स को बनाया गया है, लेकिन सेकंड नंबर वाला पॉइंट में थोड़ा सा यूनिवर्सल वैलिडिटी वाला जो पॉइंट है इसमें थोड़ा सा मैच नहीं करेगा, क्योंकि Management का यूनिवर्सल वैलिडिटी हम नहीं बोल सकते, क्योंकि सारे बिजनेसेस में अलग अलग तरीके से Management किया जाता है, सबका अपना अलग अलग रूल होता है, ठीक है। आर्ट में क्या है, थ्योरिकल थ्योरेटिकल नॉलेज, तो क्या Management में थ्योरेटिकल नॉलेज है? मुझे तो लगता है कि है। तो यस, Management में जो है, Management में थ्योरेटिकल नॉलेज है और आर्ट में भी है। अब देखो क्या है, based on practice and creativity, ये प्रैक्टिस और क्रिएटिविटी पे बेस्ड है, तो Management भी क्रिएटिविटी पे बेस्ड है। सारे लोग मैनेजर नहीं बन सकते, जो मैनेजर वही बनेंगे जो जिनको अच्छे से Management आता होगा, तो ये भी क्रिएटिविटी पे बेस्ड है, ठीक है। Personalised application, okay. C number, three number profession, profession में क्या है, सर्विस मोटिव। तो क्या Management का सर्विस मोटिव होता है? यस, लिटिल बिट managers का जो है वो सर्विस देने का काम है, उनका सर्विस मोटिव है। रिस्ट्रिक्टेड एंट्री, रिस्ट्रिक्टेड एंट्री मतलब प्रोफेशन क्या होता है, देखो कि मैं टीचर हूँ तो ज़रूरी नहीं है कि मेरे बच्चे भी टीचर बने, कोई डॉक्टर है तो ज़रूरी नहीं कि उनका बेटा भी डॉक्टर बनेगा, इसके लिए उसे पढ़ाई करना होगा, डिग्री लेना होगा। लेकिन अगर मेरा बिजनेस है तो जाहिर सी बात है कि मेरे बच्चे भी उस बिजनेस में आएंगे। मतलब बिजनेस और प्रोफेशन अलग है। बिजनेस क्या होता है कि आप कर रहे हो तो आपके बेटे करेंगे, आपके पिता का कोई बिजनेस है तो आप भी करोगे, लेकिन अगर आपके पापा लॉयर हैं तो ऐसा जरूरी नहीं कि आप लॉयर बन जाओगे, अगर आपके पापा डॉक्टर हैं तो आप डॉक्टर नहीं बन जाओगे, उसके लिए आपको डिग्री लेना होगा। तो इसमें रिस्ट्रिक्टेड एंट्री है, इसके कुछ डिग्रीज वगैरह फुलफिल करके आपको इसमें जाना होता है, ठीक है, इसलिए रिस्ट्रिक्टेड एंट्री लिखा है। प्रोफेशनल एसोसिएशन, प्रोफेशनल एसोसिएशन का मतलब है कि जैसे देखो टीचर्स होते हैं ना, बहुत सारे टीचर्स का एक ग्रुप होता है एक एरिया में, एक एसोसिएशन बना होता है, टीचर्स एसोसिएशन। वैसे ही लॉयर्स का होता है लॉयर एसोसिएशन, डॉक्टर का होता है डॉक्टर एसोसिएशन, उसी तरह से managers का भी एसोसिएशन होता है, ठीक है, उनका भी अपना एक ग्रुप होता है, legal group. Well defined body of knowledge, ये एक नॉलेज का एक बहुत ही अच्छा बॉडी है, सार है, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, well defined body of knowledge हो गया। अब बताओ मुझे कि कौन कौन सा पॉइंट इसमें आया, कुछ कुछ पॉइंट मैच हुआ ना, कुछ साइंस का भी कुछ आर्ट का भी, तो इसीलिए ये दोनों माना जाता है, ठीक है, दोनों कंसीडर किया जाता है। देखो मैंने लिखा है management is both science and as well as art, management science भी मानेंगे और आर्ट भी मानेंगे। Like it has systematic and well organised body of knowledge, क्योंकि इसमें भी systematic and well organised body of knowledge है, मैंने बोला ना कि इसमें भी सिस्टमैटिक नॉलेज है, ठीक है।
And like it requires personal skill, और इसमें भी पर्सनल स्किल चाहिए, जैसे कि आर्ट में होता है, ठीक है, कि आर्टिस्ट कौन होते हैं जो किसी चीज़ में एकदम सुपर्ब हो कोई काम करने में, तो Management में भी जो managers होंगे वही बनेंगे managers जो सुपर्ब हो मैनेजिंग Management में, ठीक है, जो Management का काम करने में एकदम सुपर डुपर हिट हो वो बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ क्या है, इसमें भी पर्सनल स्किल का जरूरत है, क्रिएटिविटी का जरूरत है एंड प्रैक्टिस का जरूरत है to apply such knowledge in best knowledge in best possible way, in possible way. तो इसमें भी अच्छे से इन सभी नॉलेज को यूज़ किया जाए, अच्छे तरीके से इसे यूटिलाइज किया जाए, ये सभी होना चाहिए, तभी ये एक सिस्टमैटिक, तभी ये प्रोफेशन, प्रोफेस मतलब तभी ये आर्ट भी है, ठीक है। देन है, अब समझ में आया कि ये साइंस भी आर्ट भी है, साइंस की जैसा इसमें सिस्टमैटिक और वेल ऑर्गेनाइज नॉलेज है, और आर्ट इसलिए क्योंकि इसमें स्किल का ज़रूरत पड़ता है, ठीक है। जो नॉलेज है, जो ऑर्डर है, जो रूल्स हैं, उनको अच्छे से यूटिलाइज करके एक स्किलफुल तरीके से पेश करना। अब आते हैं management as profession, management profession के रूप में, ठीक है, पेशा के रूप में। अब देखो क्या है, the rapid development of business, business में बहुत ही मतलब rapid development and separate work of owner, मतलब बिजनेस में भी देखो कितना ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है। अभी तो ट्रेंड चल रहा है बिजनेस वगैरह में, डेवलपमेंट तो एकदम हो ही रहा है, राइट। और बिजनेस में जो मालिक हैं उनका काम अलग हो गया, वो अपने अंडर एक वर्कर को रख ले जो उनके काम को मैनेज करता है, तो वो मैनेजर हो गया, ठीक है। And separate work of owner and manager in corporate form of enterprise have contributed to the emergence of management. और इस तरीके से ये इमरजेंस ऑफ Management में कंट्रीब्यूट करता है, मतलब इस तरह, इस तरीके से वो Management को ज़रूरी बनाता है अपने ऑर्गेनाइजेशन में एज अ डिस्टिंक्ट प्रोफेशन। तो आप बोल सकते हो कि अभी पूरे तरीके से प्रोफेशन तो नहीं है, बट हाँ आने वाले टाइम में ये Management भी प्रोफेशन के रूप में जाना जाएगा। अभी भी है बट अभी उतना प्रचलन में नहीं है, बट आने वाले टाइम में ये और भी प्रचलन में हो जाएगा, राइट। तो ये था आपका आज का क्लास। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में levels of management, functions and coordination के बारे में जानेंगे। तो तब तक के लिए bye bye, have a good day. And notes मैं प्रोवाइड कर दूंगी वंस चैप्टर कंप्लीट हो जाए, ठीक है। या फिर अगर आप बोर्ड से उतार रहे थे या उतारना चाहते हो तो आप उतार सकते हो स्क्रीनशॉट वगैरह लेके, ठीक है। अभी इस साइड का ले लो, उसके बाद अब आप इधर का ले सकते हो, बहुत ज़्यादा थोड़ा चमक गया है पता नहीं क्यों, ठीक है। तरीके से आप इसे कंप्लीट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, have a good day, stay happy, stay healthy and please do share if you, uh, if you like the video and like it.